स्थितियाँ हेडिंग लगाए। देखो, ये जो टॉपिक आप पढ़ने जा रहे हो, बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से ये टॉपिक बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। अब इस टॉपिक में से आएगा क्या? थियरी आएगी जिसका उत्तर नहीं, इसमें न्यूमेरिकल आएगा। ये जो टॉपिक आज पढ़ने जा रहे हो आप, इसमें क्या आएगा? न्यूमेरिकल, आंकिक प्रश्न आएंगे और उसमें पूछेगा कि किसी विवर्तन पैटर्न या व्यतिकरण पैटर्न के लिए दसवीं दीप्त फ्रिंज या पाँचवीं अदीप्त फ्रिंज की स्थिति क्या होगी। इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। जिसको कैसे सॉल्व करेंगे देखिए, जो फ्रिंजों की स्थितियाँ हैं, फ्रिंज क्या है वो तो समझते हो ना, फ्रिंज क्या होता है? यंग के एक्सपेरिमेंट में जो लास्ट वाली स्क्रीन थी, फाइनल स्क्रीन, इस स्क्रीन पर एकांतर क्रम से कुछ दीप्त और कुछ अदीप्त बिंदु बनते हैं और एक निश्चित चौड़ाई के बनते हैं, जिन्हें हम पट्टी कहते हैं, और इन पट्टियों को ही क्या कहा जाता है? फ्रिंजे। वो एकांतर क्रम से होते हैं। तो आज हमने इसका एक्सपेरिमेंटल सेटअप फिर से बनाएंगे, परंतु आज पोजीशन ज्ञात करेंगे। तो हाँ, दोनों के लिए फ्रिंज ही के बोलेंगे।
वो डार्क हो या फिर ब्राइट, दोनों को फ्रिंज ही
यहाँ पे एक स्लिट होगी, इसके पहले स्रोत होगा, सोर्स। ये जो सोर्स है इसकी क्या-क्या प्रॉपर्टीज होनी चाहिए?
एक समान आवृत्ति।
पहले तो ये मोनोक्रोमेटिक होना चाहिए। कैसा हो? मोनोक्रोमैटिक, यानी एक वर्णी हो। एक वर्णी का क्या मतलब? किसी विशेष तरंगदैर्ध्य का ही प्रकाश इसमें से निकलता हो, चाहे वो 6000 एंगस्ट्रॉम का हो, चाहे वो 3000 पर हो, जो भी किरणें हो सिर्फ एक ही एंगस्ट्रॉम यानी एक ही तरंगदैर्ध्य की हो। ये पहला स्लिट हो गया। यहाँ स्लिट शब्द जो है इसका तात्पर्य किससे? होल से। और ये सब दफ्ती के क्या है? टुकड़े हैं, दफ्ती के टुकड़े हैं, जिन ट्रांसपेरेंट ना हो आर पार, जिसमें प्रकाश ना जा, जा पाए, मोटे दफ्ती के टुकड़े। और एक सेटअप में यहाँ पे एक स्लिट बनाई गई है और ठीक उतनी दूरी पर दूसरी स्लिट यहाँ पे बनाई गई है। तो इस, इस पहले स्लिट का नाम एस वन और दूसरी स्लिट का नाम एस टू है, और दोनों सिमेट्रिक है with respect to S. S के सापेक्ष एस वन और एस टू दोनों क्या है? सिमेट्रिक, यानी सममिति है। सममिति होने का क्या मतलब कि एस वन से एस तक की जो दूरी है वो एस टू से एस तक की दूरी के बराबर होनी चाहिए। दोनों ही हमेशा सिमेट्रिक पोजीशन पर होने चाहिए। हाइगेंस के अनुसार जो ये पहला स्लिट है यस, यहाँ पर ये प्रकाश तरंगे पहुँचेंगी स्रोत से। फिर ये जो बिंदु यस है और ये पहली स्क्रीन, ये तरंगाग्र की भांति व्यवहार करेगा।
और तरंगाग्र का प्रत्येक बिंदु नए तरंग स्रोत का कार्य करता है। तो ऐसे में जो यस पॉइंट है वो नए तरंग स्रोत का कार्य करेगा। यहाँ से तरंगे निकलेंगी और माध्यम में आगे बढ़ेंगी। तो यहाँ से चलने वाली जो तरंग है ठीक यस से, वो यस वन पर उतने ही समय पर पहुँचेगी जितना एस टू समय पर पहुँचेगी। यानी हम यूँ कहें कि सिमेट्रिक होने की वजह से यस से चलने वाली दोनों किरणें एक साथ एस वन और एस टू पर पहुँचेंगी, यानी कोई टाइम लैग नहीं होगा, समय अंतराल नहीं होगा, ठीक एक ही समय पर यहाँ भी प्रकाश की किरण आएगी और यहाँ भी आएगी। फिर ये जो नेक्स्ट स्क्रीन आप देख पा रहे हो ये भी तरंगाग्र की भांति व्यवहार करेगा। हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं के सिद्धांत के अनुसार ये जो स्क्रीन है, जैसे इसका नाम मान लो एल वन है, ये एल टू है और ये एल थ्री, तो जो एल टू स्क्रीन है वो अभी तो वेव फ्रंट हुआ, और इस वेव फ्रंट पे हमने दो पोजीशन लिए, S one and S two. तो वेव फ्रंट का हर एक पोजीशन जितने भी पॉइंट्स होते हैं सभी पॉइंट न्यू वेव सोर्स का कार्य करते हैं, नए तरंग स्रोत का कार्य करते हैं। उसमें से एस वन और एस टू भी तो दो पॉइंट ही है ना, ये भी क्या होगा, सेकेंडरी सोर्स का कार्य करेंगे। यहाँ से भी तरंगे माध्यम में निकलेंगी और एस वन से और एस टू से निकलने वाली तरंगे जो होंगी उनमें क्या-क्या विशेषता होगी। जो S one and S two source बन रहा है, इस सोर्स की क्या-क्या विशेषताएँ हैं। पहला, या तो ये सोर्स कांस्टेंट फेज के हैं। कैसे फेज? कांस्टेंट फेज का क्या मतलब है? इनके बीच कलांतर क्या हो, स्थिर हो। जैसे 45 डिग्री का कलांतर है तो 45 का ही होना चाहिए, बदले ना, तो इसे बोलते हैं कांस्टेंट फेज। या फिर सेम फेज के होने चाहिए। फेज का मतलब समझते हो ना, फेज माने हिंदी में कला बोलते हैं, बट कला का क्या मतलब है, एक्टिंग नहीं, डायरेक्शन। फिजिक्स में कला का क्या मतलब होता है, दिशा। तो सेम फेज का मतलब समान कला, समान कला का मतलब समान दिशा, यानी समान दिशा में, एक ही दिशा में गति करते हो। दूसरा, इसकी क्या विशेषता होनी चाहिए कि दोनों सोर्स एस वन और एस टू कैसे हो, सेम फ्रीक्वेंसी, सेम फ्रीक्वेंसी, एक ही आवृत्ति के स्रोत हों। तीसरी शर्त क्या है, हो सके तो सेम एम्पलीट्यूड भी होना चाहिए। एम्पलीट्यूड if possible, ये नेसेसरी कंडीशन नहीं है, मतलब ये आवश्यक शर्त नहीं है, लेकिन अगर हो सके तो अच्छा है और बेटर पैटर्न मिलेगा हमें। और नेक्स्ट क्या है, कोहेरेंट होना चाहिए। कैसा होना चाहिए, कोहेरेंट यानी कला संबद्ध होना चाहिए। तो ये जो एस वन एस टू दोनों सोर्स है, ये कांस्टेंट फेज के या सेम फेज के होने चाहिए। दूसरा, इन दोनों के लिए जो भी तरंगे निकलेंगी उनकी फ्रीक्वेंसी क्या होनी चाहिए, सब सिमिलर होनी चाहिए, समान होनी चाहिए। और एम्पलीट्यूड अगर पॉसिबल हो तो समान होना चाहिए। अगर समान होगा तो अच्छा पैटर्न दिखेगा, समान नहीं होगा तो थोड़ा सा पैटर्न में जो ब्राइटनेस है वो कम दिखाई देगी। और कोहेरेंट होने चाहिए।
और साथ साथ मोनोक्रोमैटिक भी होना चाहिए। कैसा होना चाहिए? मोनोक्रोमैटिक होना चाहिए, यानी एक वर्णीय होना चाहिए, यानी किसी विशेष तरंग दैर्ध्य का ही ये प्रकाश स्रोत होना चाहिए। इतने गुण इस एस वन एस टू के अंदर अगर हैं तो यहाँ से निकलने वाली तरंगों के बीच में होगा अध्यारोपण, और अध्यारोपण से होगा व्यतिकरण। व्यतिकरण का मतलब कहीं पर तरंगे समान कला में मिलेंगी और कहीं पर विपरीत कला में, तो कहीं पर हमको ज़्यादा ब्राइटनेस मिलेगा और कहीं पे कम ब्राइटनेस मिलेगा, नहीं डार्कनेस होगा। इस घटना को ही क्या कहते हैं? व्यतिकरण। तो यंग ने एक्सपेरिमेंट के द्वारा ये शो करने का प्रयास किया। अब आप ध्यान दीजिएगा, यहाँ सेंटर में हमेशा जो बैंड बनेगी, जो फ्रिंज बनेगी, वो फ्रिंज हमेशा कैसी होगी? ब्राइट होगी, ये आपको ऑलरेडी पता है। और इसके लिए यम की वैल्यू क्या लिखते हैं? जीरो। इसे कहते हैं सेंट्रल फ्रिंज, केंद्रीय फ्रिंज। ये जो केंद्रीय फ्रिंज है ये हमेशा कैसी होगी? ब्राइट। ब्राइट को हिंदी में क्या बोलेंगे? दीप्त। हाँ, चमकीला। चमकीला। ब्राइट का मतलब यहाँ पे यूज़ किया जाएगा जो हिंदी वर्ड वो है दीप्त है, और जहाँ डार्क होगा उसे आदीप्त बोलेंगे। तो एकांतर क्रम से दीप्त आदीप्त दीप्त आदीप्त पट्टियाँ बनेंगी। ऐसे मान लेते हैं यहाँ पे कोई पट्टी बनी, अब ये पट्टी कैसी I don't know, ये मालूम नहीं है। ध्यान से बात को समझना। हम लोग क्या सीखने जा रहे हैं? फ्रिंज की स्थिति। अब फ्रिंज की स्थिति का मतलब है कि कौन सी फ्रिंज कैवें नंबर की फ्रिंज, यानी दसवें नंबर की फ्रिंज कहाँ है, आठवें नंबर की फ्रिंज कहाँ है। वो फ्रिंज दीप्त भी हो सकती है और वो फ्रिंज अदीप्त भी हो सकती है। तो ये पोजीशन हम फाइंड करने जा रहे हैं। प्री पहले से अज्यूम करके नहीं चलेंगे कि ये पट्टी क्या है, दीप्त है या अदीप्त है, पता नहीं कौन सी है, I don't know, ठीक है, ऐसा मान के चलते हैं। लेकिन केंद्रीय वाले के बारे में ऐसा नहीं बोलेंगे। जो सेंट्रल फ्रिंज है वो हमेशा दीप्त होती है, इसलिए यहाँ पे पॉसिबिलिटी का कोई संभावना नहीं, यानी संभावना बना के नहीं चलना, सीधे सीधे लेना हंड्रेड परसेंट यस ये ब्राइट है तो है। ये जो फ्रिंज है इसके बारे में हमें कोई डेटा नहीं मालूम, लेकिन इसके पोजीशन का डेटा मालूम है कि ये सेंट्रल फ्रिंज से कितनी दूरी पर है, एक्स दूरी पर, ऐसा मान लेते हैं। दोनों स्लिट के बीच की दूरी जो एस वन एस टू है वो स्मॉल डी है। इन स्लिटों के बीच की दूरी को क्या माना गया? स्मॉल डी। स्लिट के बीच की दूरी स्मॉल डी, और जहाँ पे ये स्लिट है उससे जो फाइनल स्क्रीन है उसके बीच की दूरी को कैपिटल डी कहेंगे, या इस, आप जब भी न्यूमेरिकल लगाओ तो उसमें लिखेगा रहेगा ना पर्दे की दूरी, तो इसे आप पर्दे की दूरी भी कह सकते हो, यानी डिस्टेंस ऑफ स्क्रीन। तो हमने मान लिया पर्दे की दूरी क्या है, कैपिटल डी, स्लिटों के बीच की दूरी क्या है, और ये जो सोर्स है मोनोक्रोमेटिक है, इस मोनोक्रोमेटिक सोर्स के लिए वेवलेंथ क्या है, लैम्डा।
वेवलेंथ क्या मान लिया आपने भाई? लैम्डा। जो तरंग दैर्ध्य है वो लैम्डा है। यहाँ जो लाइट बनेगी उसकी भी तरंग दैर्ध्य क्या होगी? लैम्डा ही होगी, क्योंकि एक्चुअली ये जो यहाँ लाइट आ रही है वो मेन सोर्स से ही तो आ रही है। तो जैसा रंग वैसा रंग इनका, जैसी तरंग दैर्ध्य वैसी तरंग दैर्ध्य इसकी होगी। ये स्टाइल है किसका? यंग का। एक सोर्स को दो सोर्स में कन्वर्ट करने का तरीका है। सोचो कितने टैलेंट का काम है ये, है कि नहीं? ज़्यादा टैलेंट लगा होगा ना, ज़्यादा आदमी विद्वान रहा होगा, ऐसी कोई बात नहीं है। आज के जो प्राणी हैं इनसे कई गुना ज़्यादा बुद्धिमान है, लेकिन बुद्धिमत्ता का परिचय तब मिलेगा जब कोई नई चीज़ ढूंढो, चाहे वो छोटा हो या बड़ा, कुछ नया हो। जब बनी बनाई चीज़ों का आप उपयोग करना सीख जाओ तो ये आपके लिए टैलेंट की बात नहीं है, ये बात है सिर्फ एक्सेप्टेंस की कि आप कितने ज़्यादा गेन कर जाते हो, एक्सेप्ट कर लेते हो चीज़ों को। तो जो ये पढ़ रहे हो, ये आपने पढ़ोगे तो दफ्ती का टुकड़ा लगा के तो कोई भी कर सकता है। अब जब इसने बता दिया, जब नहीं बताया था तब उसके पहले दफ्ती का टुकड़ा कैसे लगेगा ये किसी को नहीं मालूम था। तो इसलिए ये है तो टैलेंट का ही काम। आज हम भी देखेंगे हमको भी कितना टैलेंटेड है। तो ये मान लेते पोजीशन क्या है, यक्स, और ये सोर्स है एस वन और एस टू। पहले स्रोत से इस फ्रिंज तक की दूरी एस वन से लेकर यहाँ तक की दूरी होगी, और इसका नाम कुछ तो लिखना चाहिए। मान लेते हैं ये है बी सी जो भी हो, कुछ मान लो ए मान लेते हैं, ठीक है, ये ए हो गया। वैसे इसको ये ना माना जाए, चल जाएगा। और ये एस टू से भी तो दूरी लिख सकते हैं, नामकरण बाद में करेंगे, पहले चित्र बना लें ऐसे। यहाँ पर एक चीज़ ध्यान से देखिए आप, एस वन से लेकर इस स्क्रीन तक, मान लो ये पी पॉइंट है, इमेजिन पी पॉइंट है, तो एस वन से पी तक एक डिस्टेंस है और दूसरा एस टू से लेकर पी तक है। ये जो एस वन पी है ये क्या चीज़ है? एस वन पी क्या है? एस वन है पाथ ऑफ, यानी हिंदी में बोले नहीं तो यूपी बोर्ड वाले, एस वन से पी तक का मतलब क्या है? ये है पथ, स्रोत एस वन से तरंग के लिए, और जो एस टू से लेकर के पी तक का डिस्टेंस है वो क्या है? पथ, रास्ता किसका? स्रोत एस वन से तरंग के लिए। हाँ S two, sorry S two, जो एस वन से चलेगा वो एस वन पी और एस टू पी। क्या इन दोनों के पथ में कोई अंतर है?
क्या इन दोनों के पथ की लंबाई समान है या कुछ अंतर है? कुछ तो अंतर है, क्योंकि ये क्लोज है तो ये डिस्टेंस छोटा है, ये डिस्टेंस ज़्यादा दूर पे है इसलिए बड़ा होगा। तो हम यहाँ कहेंगे कि जो एस टू पी है वो एक्चुअली एस वन पी से क्या है, बड़ा है। इसका मतलब यहाँ पथांतर होगा। क्या होगा? पथांतर। पथांतर मतलब यहाँ समझ में आएगा, ठीक है। पथांतर का मतलब पथ की लंबाइयों का अंतर। तो यहाँ पथांतर होगा और जो पथांतर है वो कितना है, अगर हमें पता करना हो कि पथांतर की वैल्यू कितनी है, दोनों के पथ में कितने का अंतर है, तो उसके लिए क्या करेंगे, एस वन से परपेंडिकुलर ड्रा करेंगे, ऐसे लंब खींचेंगे। जब लंब आप इस पे खींचोगे तो बाकी आगे की डिस्टेंस क्या हो जाएगी, बराबर, ये डिस्टेंस इस डिस्टेंस के बराबर। और मान लेते हैं ये पॉइंट है ए, तो ऐसे में हम यहाँ लिख सकते हैं कि जो एस वन पी का डिस्टेंस है वो ए पी के क्या है, बराबर है। तो ये दोनों पार्ट बराबर हो गए, बाकी इतना एक्स्ट्रा हो गया। तो जो ये एक्स्ट्रा पार्ट है यही तो इन दोनों का अंतर है, जिसे क्या बोलेंगे, पथांतर। तो एक्चुअली पथांतर क्या है, एस टू ए। तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, एस टू ए बराबर S two P minus S one P. ये है दोनों के पथ का अंतर, जिसे कहते हैं पथांतर, और इसे शो करते हैं डेल्टा एक्स। कैसे आगे का क्या मतलब है भाई, ये पथ एस वन पी है, एक पथ एस टू पी है, दोनों का अंतर निकालो, उसे पथांतर कहेंगे। जो अंतर है वो एस टू ए के बराबर होगा, क्योंकि इधर का डिस्टेंस बराबर है तो ये एक्स्ट्रा नहीं है, तो इसी को तो पथांतर बोलेंगे। जो वो पथांतर हो गया डेल्टा एक्स। इसमें हम मान लेंगे यहाँ से एक सेंटर से एक लाइट रे, क्योंकि किरणें तो हर जगह होंगी, जहाँ से मर्जी वहाँ से मानो, यहाँ से हमने लिया और मान लेते हैं कि ये कोण क्या है, थीटा। अगर ये कोण थीटा है तो यह कोण भी क्या होगा, थीटा होगा बाय the geometry. ये आप मान के चलो ऐसा हाइगेंस ने माना था। और ये एंगल कितना है और ये एंगल कितना है, 90 ही तो है, दोनों 90 हैं, यहाँ भी 90 और यहाँ भी 90। यहाँ दो त्रिभुज दिख रहे हैं, अगर हम इसका नाम लिख दें, इसको मान लें क्यू, ठीक है, और इसका कोई नाम नहीं है, वो मान लेते हैं।
तो यहाँ दो त्रिभुज बन रहे हैं, कौन कौन से हैं देखो ध्यान से। एक समकोण त्रिभुज है S one A S two, ये एक समकोण त्रिभुज है, और एक समकोण त्रिभुज है ओ क्यू पी, और दोनों समकोण त्रिभुज क्या हैं, समरूप हैं, क्योंकि दो दो कोण इनमें क्या है, बराबर है। यहाँ भी 90 है और यहाँ भी क्या है, 90, और ये एंगल थीटा और ये एंगल भी क्या है, थीटा। तो दोनों त्रिभुज क्या है, समरूप। और जब त्रिभुज समरूप होते हैं तो संगत भुजाओं का अनुपात क्या होता है, बराबर। लिखेंगे चित्र से, त्रिभुज कौन सा है, S one A S two, ये समरूप है किस त्रिभुज के, ओ क्यू पी के। दोनों त्रिभुज समरूप है, तो जब समरूप होगा तो कौन सा रिजल्ट यूज करते हैं, सीपीसीटी। याद है सीपीसीटी, कॉन्ग्रेंट हो चाहे सिमिलर हो चलेगा। वैसे यहाँ सीपीएसटी लिखा जाता है क्योंकि सिमिलर ट्रायंगल है, कॉन्ग्रेंट नहीं है, तो इसको सीपीएसटी बोलते हैं। पूरा क्या नाम है इसका, Corresponding part of similar triangle, समरूप त्रिभुज के संगत भुजाएँ। और जब सीटी यूज़ करते हैं ना तो corresponding part of congruent triangle हो जाता है, तो सर्वांगसम हो जाते हैं। और जो सर्वांगसम होता है उसका अनुपात नहीं होता है, डायरेक्ट बराबर होता है रिजल्ट। तो इन दोनों में हम यूज़ करेंगे, ध्यान देना, जो काम की चीज़ है वो लिखेंगे केवल। नब्बे अंश के सामने की भुजा और इस थीटा के सामने की भुजा, दो ही भुजा लेनी है। तो यहाँ थीटा के सामने की भुजा कौन है, एस टू ए बटे नब्बे के सामने की भुजा कौन है जी, नब्बे के सामने की भुजा एस वन एस टू बराबर। दूसरे त्रिभुज में चलते हैं, इसमें थीटा के सामने की भुजा कौन है, पी क्यू बटे नब्बे के सामने की भुजा कौन है, ओ पी। ठीक है, ओ पी है। एक बात ध्यान से इसके बाद आप सुनिए, इसमें आपको क्या-क्या मालूम है, जो डाटा मालूम हो वो तो लिख ही सकते हैं। हमें पता है एस टू ये क्या है, पथांतर है, वो भी बाद में लिखेंगे। एस वन एस टू को हटा के क्या लिख सकते हैं, डी। और जो पी क्यू है उसे क्या लिख सकते हैं, यक्स। और बटे ओ पी, ये ओ पी कितना है ये नहीं मालूम, ठीक है, ओ पी नहीं मालूम है, एग्जैक्ट नहीं मालूम। लेकिन अब ध्यान से मेरी बात सुनो, यंग ने इसमें अज्यूम किया था क्या, पहले तो स्क्रीन बहुत दूर नहीं होना चाहिए, बहुत नज़दीक होना चाहिए। दूसरा, स्लिटों के बीच की दूरी जो ये एस वन एस टू देख रहे हो आप, वो कितनी होती है लगभग, ये जो डी है ना, ये लगभग लगभग होता है टू मिलीमीटर।
दो मिलीमीटर होता है, यानी इतने क्लोज होते हैं। मिलीमीटर समझते हो ना, वो पटरी होता है सेंटीमीटर वाला, उसमें दस खाने आप गिनते हो तो एक सेंटीमीटर होता है। वो जो एक एक पॉइंट होता है वो एक एक मिलीमीटर होता है। तो ऐसे ये दो ही मिलीमीटर का पॉइंट है। इमेजिन करो इतने छोटे डिस्टेंस पे ये है, दो मिलीमीटर डिस्टेंस पे है, तो ये जो लेंथ ओपी आप देख रहे हो ना और जो ओ क्यू है, ये दोनों लगभग लगभग क्या होंगे, बराबर। Since S one S two is tends to zero, बहुत छोटे डिस्टेंस पे है, ऐसे में हम ओ पी को हटा के क्या लिख सकते हैं, ओ क्यू। इस ओ पी को हटा के क्या लिख सकते हैं, ओ क्यू। और ओ क्यू का मान हमें पता है वो है पर्दे की दूरी डी। तब ये बन जाएगा S two A by small D बराबर एक्स बाई कैपिटल डी, यही तो आएगा। तो यहाँ से एस टू ए की वैल्यू क्या आएगी, एस टू ए बराबर इस डी का गुणा हो जाएगा X into small D by, और जो एस टू ए है इसका क्या बात कहते हैं इसको, पथांतर, इसका नाम क्या है। तो हमने पता कर लिया कि इस पथांतर का वैल्यू कितना है, X into small D by capital D, जब यह फ्रिंज केंद्रीय फ्रिंज से एक्स दूरी पर होगा तब। अब ये जो फ्रिंज है ये फ्रिंज दीप्त है कि अदीप्त है, इसके लिए शर्तें यूज करेंगे। तो यहाँ लिख रहे हैं, मान लेते हैं जो फ्रिंज है वो क्या है, फ्रिंज दीप्त हो, यानी ब्राइट फ्रिंज के लिए। अगर ब्राइट फ्रिंज होगी तब इस पथांतर की वैल्यू क्या लिखेंगे। ब्राइट फ्रिंज के लिए याद करिए कलांतर, ब्राइट फ्रिंज के लिए कलांतर क्या बताया गया था भाई, हाँ समान कला, पाई का समगुणज समान, अध्यारोपण समान कला में होना चाहिए। और यहाँ पे कलांतर जो है ना वो पाई का क्या आना चाहिए, समगुणज होना चाहिए। समगुणज में आपको बताया गया था डेल्टा फाई बराबर टू एम पाई, जहाँ पे एम बराबर मैंने क्या बोला था, zero one two three dot dot, ये तो यूज़ करते हैं। तो ये तो कलांतर है, इस कलांतर की सहायता से हमने पथांतर भी ज्ञात किया था, और वो पथांतर दीप्त फ्रिंज के लिए क्या था, याद है किसी को?
Lambda by two M.
अच्छा, लैम्डा बाई टू था पक्का?
हाँ तो क्या? आपकी यूट्यूब की कसम।
यूट्यूब की कसम मत खाओ, नहीं मेरे चैनल पे अपराध मत लगाओ। सिर्फ ये बताओ पथांतर क्या था?
Lambda by two M by
संपोषी व्यतिकरण के लिए बताना, कलांतर पथांतर दोनों लिखा गया है ना, संपोषी और विनाशी। लैम्डा का पूर्ण गुणज लिखाया गया होगा। फिर शब्द तो याद नहीं कर पाते हो। ये लैम्डा का क्या था? पूर्ण गुणज। लैम्डा का पूर्ण गुणज होने का क्या मतलब है? ये पथांतर डेल्टा एक्स बराबर था zero lambda two lambda three lambda four lambda, ऐसे ही तो था। जहाँ जहाँ पथांतर zero lambda two lambda three lambda four lambda होगा, वहाँ वहाँ हमेशा फ्रिंज कैसी बनेगी? दीप्त बनेगी, ठीक है, ब्राइट फ्रिंज बनेगी। इसी को शॉर्ट में हम लोगों ने लिखा था यम इंटू लैम्डा, जहाँ एम की value m is equal to zero one two three dot dot and so on. ये डेल्टा यक्स है, बात नहीं करेगा कोई, बात नहीं, मोबाइल पे धमकी मिल रही है, ठीक है, बात नहीं करोगे आप लोग। डेल्टा एक्स बराबर यम इंटू लैम्डा लिखा हुआ है। ये जो एम इंटू लैम्डा लिखा हुआ है, इसमें यम का क्या मतलब है? यमवी फ्रिंज। यम का मतलब क्या है? तो यमवी कौन सी फ्रिंज? दीप्त फ्रिंज। यमवी दीप्त फ्रिंज की अगर हम बात करें तो यमवी दीप्त फ्रिंज के लिए पथांतर को के एस टू ए को क्या लिखेंगे हम? एस टू ए ही तो पथांतर है, और इस पथांतर की वैल्यू क्या लिखेंगे? यम इंटू लैम्डा बराबर यक्स। यक्स मतलब पोजीशन है, तो अगर यमवी फ्रिंज है तो पोजीशन भी तो यमवी की आएगी ना, तो इस यमवी की पोजीशन को लिखेंगे x m into small d by capital D. तो यहाँ से यक्स यम बराबर क्या आएगा? यम लैम्डा और इस कैपिटल डी का गुणा हो जाएगा और बटे स्मॉल डी, या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं m into d lambda by small d. ये है दीप्त फ्रिंज की स्थिति का व्यंजक, दीप्त फ्रिंज की स्थिति, ठीक है। तो ये दीप्त फ्रिंज की स्थिति है। अब मान लो आपसे कोई पूछा कि पहली दीप्त फ्रिंज की स्थिति बताओ, तो यम बराबर क्या लिखना? वन, पहली आ जाएगी। अगर दूसरी दीप्त फ्रिंज की स्थिति निकालनी हो तो यम बराबर दो, तीसरी निकालनी हो तीन, चौथी निकालनी है चार, पांचवी निकालनी है तो यम का मान जो भी रखेंगे वो आपको मिल जाएगा। लेकिन यम बराबर अगर जीरो लिख दिए तो कौन सी फ्रिंज मिलेगी? केंद्रीय, केंद्रीय दीप्त। अगर यम बराबर एक लिखोगे तो प्रथम दीप्त।
अगर दूसरी लिखेंगे एम बराबर टू तो द्वितीय दीप्त है, यानी हमको जैमी फ्रिंज चाहिए, यम का मान उतना हम रख देंगे। तो ये हो गया दीप्त फ्रिंज की स्थिति, इसे नोट कर लीजिए, तब आपको अदीप्त फ्रिंज की स्थिति बताते हैं।
सर जी वहाँ पर एस वन और एस टू को ज़ीरो के बराबर मान लिए हैं।
जी बोलिए। जीरो के बराबर नहीं, नियर अबाउट टू जीरो।
हाँ और पी क्यू को थोड़ी ना मान
नहीं, पी क्यू को नहीं माने हैं,
तो ओ पी बराबर ओ क्यू क्यों?
क्योंकि जब ये छोटा होगा ना तो ये लाइट यहाँ नहीं जा पाएगी, ये लाइट और नीचे आएगी। अगर ये दोनों बहुत पास में होंगे तो क्या ये लाइट इतनी ऊपर जाएगी? पॉइंट पे और नीचे आएगा ना, यहाँ आ जाए।
लेकिन एक्स दूरी माने हैं ना।
हाँ दूरी तो रहेगी, तो मैंने इस दूरी को थोड़ी ना हटाया, हमने इसको लिया है। का ये और ये कंपेयर में एक दूसरे के बराबर हो जाएंगे, नियर अबाउट। नोट कर लीजिए, नोट किया जाए।